तो देखो बच्चों, उसका नेक्स्ट पार्ट जो है हम स्टोरी पढ़ रहे हैं, The Thief's Story, उसका हम नेक्स्ट पार्ट पढ़ते हैं जो हमने पहले पढ़ लिया था अनिल के बारे में। और जो चोर था हरी सिंह, जो कि उसको धोखा दे रहा था बार बार, और उसके बाद क्या होता है जब उसकी बुक बिक जाती है और पैसा लेके आता है और गद्दे के नीचे रख देता है, तो हरी सिंह सोच रहा था कि मैं ज़्यादा नहीं कमा पा रहा था, जो उसको मैं धोखा दे रहा था उसके भी। उसके बाद क्या होता है देखो, and that is why it was so difficult to rob him, क्योंकि वो ऐसा आदमी था कि उसको पता भी नहीं चलता था कि उसको लूटा गया है नहीं, या मैं जैसे मिला था विश्वास, हर किसी विश्वास करता था, तो कहते इसी वजह से उसको लूटना भी जो था कठिन था। It is easy to rob greedy man, कह रहा है वो कि एक लालची आदमी को लूटना जो था बहुत आसान था, कि लालची आदमी जो था उसको तो पता भी चले कि उसको लूटा गया है। Because he can't he can afford to be rob, क्योंकि वो मान लेगा कि उसको लूटा गया है, ठीक है ना। But it is difficult to rob a careless man, कहता है ना लापरवाह आदमी था वो, कौन, अनिल, किंतु एक लापरवाह व्यक्ति को लूटना बड़ा ही कठिन था। Sometimes he doesn't even notice, कभी कभी तो वह ध्यान नहीं देता था, ही इज़ बीन रॉब्ड, कि उसको लूटा भी गया है क्या, he has been robbed. And that takes all the pleasure out of the work. क्या कर रहा है, और कभी कभी तो क्या करता है, हमेशा खुशी बनाता, मतलब हमेशा खुश रहता, चाहे कैसा भी हो, कुछ भी हो रहा हो उसके साथ में, तो हमेशा वो क्या करता, खुश रहता था और अपने काम में ध्यान देता रहता था। वेल इट इज़ टाइम, अब समय था, अब समय है, I did some real कि वर्क में कुछ ऐसा काम करूँ। आई टोल्ड माई सेल्फ, मैंने अपने आप से कहा। कौन बोल रहा है ये बात, हरी सिंह, है ना। I am out of practice, मेरा अभ्यास भी जो था आउट ऑफ था, अभ्यास नहीं था, अब ज़्यादा चोर नहीं था ना, वो इसे चोरी करना काफ़ी दिनों से नहीं कर रहा था चोरी। And if I don't take the money, अगर मैं ये पैसा नहीं लेता हूँ, he will only waste it on his friend. देखो क्या सोच के ले रहा है वो, अपने मित्रों में क्या करेगा, पैसा बर्बाद कर देगा। आफ्टर ऑल फिर भी ही डजेंट इवन पे मी, और उसके बावजूद भी मुझे क्या करेगा, वो पैसा नहीं देगा, क्योंकि उसको तनख्वाह नहीं मिलती थी ना, खाना मिलता था। हाँ, तो यही सोच करके वो सोच रहा है, बोले पैसा देता नहीं और दोस्तों में लुटाता है, तो कुछ करें ऐसा। अब देखिए क्या होता है, देखिए <clears throat> अनिल वॉज स्लीप, अनिल सोया हुआ था। ए बीम ऑफ मूनलाइट, अब चंद्रमा की जो रोशनी थी, stepped over the balcony, balcony में से आ रही थी, and fell on the bed, बिस्तर पे गिर रही थी। I sat up on the floor, मैं फ्लोर पर गया। कंसिडरिंग द सिचुएशन, विचार कर रहा था उन हालातों की। If I took the money, अगर मैं पैसा ले लूँ, I could catch the ten thirty express to Lucknow. याद रखिएगा साढ़े दस वाली लखनऊ की ट्रेन वो पकड़ लेगा। Slipping out to the blanket, blanket में गया, crept up to the bed, और बेड के नीचे क्रेप्टिंग मतलब घिसता हुआ निकला, नीचे की तरफ गया। Anil was sleep sleeping peacefully, Anil बड़ी शांति से सोया हुआ था। His face was clear and unlined, बिल्कुल निश्चिंत और बिल्कुल साफ सुथरा उसका चेहरा था, बिना चिंता के। Even I had more marks on my face, जो कि मेरे चेहरे बहुत सारी चिंता थी। थ्रू माइंड वर मोस्टली स्केयर, जैसे डर रहा था मेरा दिमाग, मेरे दिमाग बहुत सारा डर था।
My hand slid under the mattress, मैंने अपने हाथ को उस गद्दे में डाला, सर्चिंग फॉर द नोट्स, नोटों को तलाश की। When I found the found them, जब मुझे मिल गए, आई ड्रू अप, तो मैंने क्या किया, <clears throat> I drew them out without a sound, बिना आवाज़ करे मैंने अपना हाथ निकाल लिया। Anil sighed in his sleep, Anil अभी सो रहा था, आहें भर रहा था। And turn on his side, उसने अपनी बगल ली, मतलब पल-, पलटी मारी, करवट ली टुवर्ड मेरी तरफ। I was startled, मैं चौंक गया। And quick and crawled out of the room, और जल्दी से झुकता हुआ, क्रॉल्ड होता है ना घिसके झुकता हुआ जो है कमरे से बाहर आ गया। When I was on the road, जब मैं सड़क पर था, आई बिगन टू रन, मैंने दौड़ना शुरू कर दिया। I had the note in my waist, मैंने नोटों को अपनी कमर पे बाँध लिया। हैड द, क्या से बांधा, had there by the string of the pyjama, पाजामा के जो नाड़ा था ना, स्ट्रिंग था, उससे मैंने उसको बाँध लिया। I slowed down to down to walk and counted the note, अब मैं धीरे चलता गया और मैंने नोटों का गिना। सिक्स हंड्रेड इन फिफ्टीज, पचास पचास के छः सौ नोट थे, है ना, ध्यान रखिएगा। Six hundred six rupee six hundred rupees in fifties. I could live like an oil rich Arab, कहता है अरब के जैसे होते हैं ना जो तेलपति लोग होते हैं, धनपति तेलपति होते हैं अरब, अरब के लोग, वैसा मैं भी जो है रह लूँगा फॉर ए वीक और टू, एक या दो सप्ताह तो अमीरों की तरह रह लूँगा। When I reach the station, जब मैं स्टेशन पे पहुँचा, आई डिड नॉट स्टॉप, तो मैं रुका नहीं। At the ticket office, ticket लेने के लिए, क्योंकि पहले कभी था I have never bought ticket in my life, वो कह रहा है मेरे लाइफ में मैंने कभी टिकट लिया ही नहीं, तो मैं रुका भी नहीं था, ठीक है ना। क्या बोलता है, and dashed straight to the platform, सीधा प्लेटफॉर्म पे गया। The Lucknow Express was just moving out, तुरंत छूटने वाली ही थी, मतलब जा ही रही थी। The train had still to pick up speed, अब अपनी ट्रेन जो थी वो स्पीड पकड़ने वाली, तेज होने वाली थी। And I should have been able to jump, मुझे अब क्या करना था, केवल उछलना था। Into one of the carriage, मतलब एक डब्बे में उछल के उसको पकड़ना था। तभी क्या होता है देखो, बट हेजिटेटेड, किंतु वो हिचकिचाया, उसके दिमाग में देखो क्या बात आई, यहीं से घूमेगा ये chapter. For some reason I can't can explain, I can't explain, मतलब किस कारण से मैं हिचकिचाया ये इसकी मैं व्याख्या भी नहीं कर सकता। I lost the chain, I lost the chance to get away, अब मैंने वो जाने का जो मौका था वो मैं खो दिया, मतलब नहीं जा पाया। बता अब क्या हुआ जो बताएगा देखो आगे अगर है बात। When the train had gone, जब ट्रेन जा चुकी थी, I found myself stand standing alone the deserted platform, उस एकांत डेजर्टेड एकांत प्लेटफॉर्म पे मैंने अपने आप को अकेला ही पाया। आई हैड नो आइडिया, मेरे पास ऐसा कोई विचार नहीं था, where to spend the night, कि रात्रि कहाँ गुजारूँ। आई हैड नो फ्रेंड, मेरे कोई मित्र भी नहीं थे। Believing that friends were more trouble, ऐसे मित्र से विश्वास कर सकूँ किसी परेशानी में, देन हेल्प, सहायता से ज़्यादा। And I did not want to make anyone curious by staying at one of the देखते हैं आगे। तो क्या बोल रहा है पहले यहाँ पर, I did not want, मैं नहीं चाहता टू मेक एनी वन क्यूरियस, किसी को भी किसी प्रकार की जिज्ञासा करने का, जिज्ञासु बनने का, बाय स्टेइंग, यहाँ रुक करके, at one of the small hotel, किसी होटल में जा करके मैं रुक जाऊँ, नियर द स्टेशन, स्टेशन के पास, ऐसा मेरा कोई इरादा नहीं था। द ओनली पर्सन, केवल एक ही ऐसा व्यक्ति था, I knew, जिसे मैं जानता था रियली बहुत अच्छे से, well was the man I had robbed, वो वही आदमी था जिसको मैंने लूट लिया था। देखो क्या बात कर रहा है वो अपने आप में, मतलब उसका दिमाग चल रहा है, सुधार आ रहा है। लिविंग द स्टेशन, स्टेशन से छोड़ते हुए I walked slowly through the bazaar, मैं सीधा बाजार की तरफ गया। In my short career as a thief, मेरे इस छोटे से जीवन में जो चोर का जीवन में बिता रहा था, I had made, I had made a study of man's face, मैंने सीख लिया था मनुष्य का चेहरा पढ़ना। When they had lost their goods, जब वो अपनी चीज़ को खो देते हैं तो उनका चेहरा कैसा होता है। तो फिर से बता रहा है, the greedy man showed fear, लालची आदमी डरेगा। देखो आप इसको ध्यान रखिएगा, अंडरलाइन भी कीजिए। The rich man showed anger, अमीर आदमी गुस्सा दिखाएगा, ठीक है ना। और द पुअर मैन शॉर्ड, और जो गरीब आदमी होता है वो क्या करता है, एक्सेप्टेंस, उसको स्वीकार कर लेता है कि हाँ भाई लूट लिए, अब और ही कमाना है। But I knew that Anil face, किंतु मैं जानता हूँ अनिल का चेहरा, when he discovered the theft, जब उसको पता चलेगा कि उसको लूट लिया गया, would show only a touch of sadness, तो थोड़ा उदास होएगा, not for the loss of money, पैसा खोने से नहीं होगा, but for the loss of, loss of trust, विश्वास खोने का डर हो, उसको उदासी होएगी। पैसे से तो कोई फर्क नहीं पड़ता, पर उसका विश्वास मैंने तोड़ दिया, उससे वो दुखी होगा, समझ रहे हो ना। I found myself in the maidan, मैंने मैदान में अपने आप को अकेला पाया, and sat down on the beach bench, और मैं एक बेंच पे बैठ गया। <clears throat> द नाइट वॉज चिली, रात्रि बहुत ठंडी थी। It was early November, नवंबर का महीना था। And a light drizzle added, drizzle added to my discomfort, मतलब मैं बेचैनी हो रही थी, लाइट मेरे ऊपर जो गिर रही थी बार बार, उससे मैं मेरे को परेशानी हो रही थी। Soon it was raining quite heavily, अब धीरे धीरे क्या हुआ, मतलब बूंदाबांदी शुरू हो गई, मतलब बरसात आना शुरू हो गई। माई शर्ट एंड पाजामा, मेरा पजामा और शर्ट जो था stuck to my skin, and a cold wind blew, मतलब गीला हो गया और ठंडी हवाएँ चलने लग गई। And the rain across my face, और चेहरे, मेरे चेहरे पे पूरी, मतलब मैं पूरा गीला हो गया बरसात के अंदर। I went back to the bazaar, मैं सीधा वापस बाजार में गया। And sat down to the shelter, किसी आश्रय में बैठ गया, वो भी कौन सा, क्लॉक टावर, घंटा घर था, उसकी छाँव में बैठ गया। द क्लॉक शाउड मिडनाइट, घड़ी में रात्रि के बारह बजे थे। I felt for the notes, मैंने नोटों को महसूस किया कि नोट है कि नहीं। They were damp from the rain, देखो क्या हो गए थे, नोट भी डैम्प हो गए थे, यानी कि गीले हो गए थे बारिश से।
Anil face in the morning, Anil का चेहरा सुबह के समय। He would probably have given me two or three rupees to go to the cinema, जो मुझे शायद दो या तीन रुपये देगा सिनेमा जाने के लिए। But now I had it all, अब तो मेरे पास सारे पैसे ही हैं। देखो क्या इमेजिन कर रहा है। I could not cook meal, अब his मील, मुझे उसके लिए खाना नहीं पकाना पड़ेगा अब तो। रन टू द बाजार, बाजार नहीं जाना पड़ेगा। And learn to write whole sentence in money more, और ना ही मुझे अब सीखना पड़ेगा क्या, सेंटेंस सीखना, सेंटेंस लिखना। I had forgotten about them, मुझे इसमें इन सब के बारे में सब कुछ भुला चुका था। In the excitement of the theft, चोरी के कारण, मतलब चोरी की उत्तेजना में सब कुछ भूल गया था। होल सेंटेंस, पूरे वाक्य, I knew could one day bring me more than a few hundred rupees, हो सकता है कि इस दिन मुझे सौ रुपये ज़्यादा ही मिल जाए। It was a simple matter to steal, बिल्कुल आसान है चोरी करना। And something just as a simple to be caught. क्या बोल रहा है देखो यहाँ पर, एंड समटाइम्स, और कभी कभी, just as simple to be caught, पकड़ा जाना भी आसान होता है। But to be the real big man, किंतु एक वास्तविक आदमी बनना, एक क्लेवर, एक चतुर एंड रेस्पेक्टेड मैन, एक सम्मानीय व्यक्ति, वह समथिंग एल्स, उसमें कुछ खास बात होती है। I should go back to Anil, मतलब सोच रहा है वो, मैं मुझे जो है अनिल के पास जाना चाहिए। And I told myself, मैंने अपने आप को बोला, if only to learn to read और राइट, केवल पढ़ने लिखने के लिए, कि वहाँ जाके मैं पढ़ाई लिखाई सीख लूँ, एक रेस्पेक्ट पर्सन बन जाऊँगा, तो मुझे वहाँ जाना चाहिए। I hurried back to the room, मैं जल्दी जल्दी कमरे की तरफ गया। फीलिंग वेरी नर्वस, क्या अपने आप में बेचैनी महसूस करते हुए। और क्या होता है, for it is much easier, अब देखो क्या बोल रहा है, यह बहुत आसान है, ईजियर टू स्टील समथिंग, कुछ चुराना तो आसान है, than to return it undetected, बिना किसी को पता लगे उसको लौटाना। I open the door quietly, मैंने धीरे से क्या किया, दरवाज़ा खोला। Then stood in the doorway, और दरवाजे के पास जाके खड़ा हो गया। इन <clears throat> क्लाउडेड मिडनाइट, अब जो रात्रि थी वो कैसी थी, क्लाउडेड थी, मतलब बारिश हो रखी थी ना, तो क्लाउडेड ही होगी, बरसात आ रही थी, और बरसात में वो जो है उसके पास जा रहा है, वापस उस कमरे में जा रहा है। अब जाएगा जब देखो क्या होता है, उसको डर भी रहेगा अपने आप में और परेशानी भी आएगी। <clears throat> Anil was still asleep, Anil अभी भी सोया हुआ था। I crept to the head, मैं हेड की head of the bed, bed के सिरहाने की तरफ गया। And my hand came up to the notes, मेरे हाथ में मैंने अपने वो नोट लिए। I felt his breath on my hand, मैं उसकी सांसों को महसूस कर सकता था मेरे हाथ में। I remained for remained still for a minute, एक पल के लिए वहाँ रुका। Then my hand found the edge of the mattress, फिर मेरा हाथ में जो किनारा था ना उसका मैट्रेस गद्दे का, वो आया। And slipped under it with the notes, और मैंने क्या किया, जो नोट्स थे ना उनको वहाँ पर रख दिया। कहाँ पे रख दिया, मतलब जहाँ से उठाया था ना उसी तरह से उनको क्या किया, जो नोट थे उनको वहीं की वहीं वैसे की वैसे उसने रखना रखना चाहा और वहीं की वहीं उसने रख दिया।
अब देखिए उसको डर लग रहा था कि कोई जग ना जाए अचानक से वो, तो ज़्यादा डर कब लग रहा था, वो रखने जा रहा था वापस, उसका वो ज़्यादा ज़्यादा डर लग रहा था। तो उसी डर की वजह से अब देखो मॉर्निंग में क्या होता है जब उसको पता चलेगा, देखो क्या होगा। Next morning I I awoke late next morning, यहीं से ना, मैं अगली सुबह देरी से जागा and find that Anil had already made the tea, और देखा कि अनिल पहले ही चाय बना चुका था। देखो असमंजस की बात यह है कि अनिल ने पहले ही चाय बना ली थी। He stretched out his hand toward me, उसने मेरी तरफ हाथ किया। There was a fifty rupee note, क्या था उसके हाथ में पचास रुपये का नोट था। बिटवीन his finger, उनकी उंगलियों में। My heart sank, अब मेरा हृदय धड़कने लगा, डर गया वो, और डरेगा ही डरेगा। I thought, मैंने सोचा, I had been discovered, कि मेरा पता लग गया कि मैंने पैसे चुराए हैं। देखो कैसे पता चलेगा, वो चीज़ भी कह रहा है यहाँ पर। I I made some money yesterday, कि मैंने कल पैसा लिया था। He explain I made some money yesterday, मतलब उस बात के लिए बोल रहा है जो है ना, कि वो जो बोल रहा है, जो क्या नाम उसका, अनिल कह रहा है उसको कि I had some money yesterday, कि मैंने कल पैसा कुछ कमाया था। उसने बताया now you will be paid regularly, अब तुम्हें भी नियमित रूप से जो है भुगतान किया जाएगा, यानी तुम्हें मैं पैसा दूंगा। माई स्पीड रोज, अब मेरा हृदय जो था भर आया। But when I took the note, जब मैंने वो पैसा लिया ना, I saw it was still wet, देखो अभी भी वो पैसा गीला था। फॉर द नाइट रेन, रात्रि की जो बरसात थी ना, उस समय जो गीला हुआ था वैसे के वैसे वो गीला था। टुडे वी विल स्टार्ट, अब देखो उसने ध्यान नहीं लगाया, अनिल बिल्कुल ध्यान नहीं लगा रहा था, इसने अपने आप महसूस कर ली गलती। Today we will start writing sentence, इसे उसने कहा आज हम वाक्य बनाना सीखेंगे। ही न्यू, वह जान गया, कौन, Anil. But neither his lips, ना ही तो उसके होठ, ना नॉर his eyes, ना ही उसकी आंखें, शोड एनीथिंग, कुछ भी नहीं दर्शा रही थी ऐसा कि वो शायद उसको एहसास हुआ है। I smile at Anil in most appealing way, मैं अनिल की तरफ देखा और मतलब जैसे कि हमेशा की तरह जो था ना, बहुत आकर्षक तरीके से जो है मैं उसकी तरफ मुस्कुराया। And the smile came by itself without any effort, और बिना किसी एफर्ट के प्रयास के ही उसके चेहरे पर क्या हुआ, मुस्कान आ गई। मतलब जो वो बोल रहा था ना कि जो हंस, मतलब अनिल हंस नहीं पा रहा था, अनिल और वो उसको देख करके जब हंसा तो हंसा तो उसको लगा कि शायद ये भी हंस लेगा मेरे को देख करके, तो अचानक बिना किसी प्रयास के जो है उसमें अपने आप में क्या हुआ, मुस्कुराहट आ गई। तो ऐसा बच्चों क्या हुआ है, चैप्टर हमारा कंप्लीट होता है। रस्किन बॉन्ड का लिखा हुआ चैप्टर है, ठीक है। तो अब आपको क्या करना है, इस चैप्टर को अच्छे से लर्न करना है, अच्छे से पढ़ना है। दो पार्ट मैंने बता दिए हैं, चैप्टर को ज़्यादा बड़ा नहीं किया है। आप मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में बहुत जल्दी, तब तक बच्चों गुड डे, गुड बाय।